Hello friends, this is Sumit, welcome to my YouTube channel. चले देखते कल कौन सा stocks आप ट्रेड कर सकते हो, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। पहला स्टॉक है हमारा बालकृष्णा इंडस्ट्रीज। इसमें पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर यहाँ पे इस ये लो ब्रेक कर देता है, फ्लैट खुल के ये लो ब्रेक कर देता है, इमीडिएट आप सेल कर सकते हो और पहला टारगेट आपका ये रहेगा two thousand one hundred two आपका पहला टारगेट रहेगा। नेक्स्ट टारगेट आपका रहेगा 2090। यहाँ पे आने के बाद आप प्लीज़ बुक कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि लो लो वीक रिजेक्शन कैंडल बना है। तो अगर 2090 पे आने के बाद आपने क्या करना है, इस लेवल पे नहीं तो कॉस्ट टू कॉस्ट आपने एसएल ट्रेल कर लेना है और वैसे ही रख देना है, नहीं तो यहाँ पे आने के बाद आप बुक कर सकते हो। अगर ये लेवल बुक ब्रेक कर देता है intraday के लिए तो आप नेक्स्ट आप टारगेट ये 2070, 2050 और 2010 के लिए लेके जा सकते हो। ये आने का रेयर है, ये दो टारगेट्स रेयर केसेस में आएगा। अगर बहुत बेरिश हुआ तो ही आएगा। आज रात को डाउ जोन्स देखना पड़ेगा, आ, उसके बाद हम मार्केट का ट्रेंड डिसाइड कर सकते हैं। और अगर ये फ्लैट खुलने के बाद अगर नीचे आ जाता है तो ही आप यहाँ पे इसके नीचे शॉर्ट सेल कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट अगर फ्लैट खुल के अगर इस लेवल के आसपास अगर कोई भी एक कैंडल ग्रीन कलर का कैंडल क्लोजिंग देता है पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो इमीडिएट आप उसके हाई पे बाइंग कर सकते हो। तो क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है, बहुत ही कम रहना है, क्योंकि ये एक सेलर जोन है, यहाँ पे सेलर्स एक्टिव है तो फिर से पुश पुश कर सकता है। तो two thousand one hundred eighty nine point eight five के ऊपर आपने अगर कोई भी एक ग्रीन कलर का कैंडल क्लोजिंग देता है उसके हाई पे आप बाइंग कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट उसका रहेगा two thousand one hundred sixty one point four five. Next target रहेगा two thousand one hundred seventy nine. Two thousand one hundred sixty one point four five आने के बाद बुक कर सकते हो आप, क्योंकि ये सेलर एरिया है, फिर से रिबाउंस मतलब यहाँ पे आने के बाद ऐसे ओवर करते रह सकता है, तो इसीलिए प्लीज़ बुक कर लीजिए। ये जोन में होवर कर सकता है अगर वहाँ पे बीच में आ गया तो तो ये जोन ठीक नहीं है, नो ट्रेड जोन है। तो अगर यहाँ पे इस लेवल पे अगर वो ग्रीन कलर का कैंडल इसके ऊपर 2139.45 के ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तो इमीडिएटली उसके हाई पे बाइंग कर सकते हो, उसका लो स्टॉप लॉस रहेगा आपका। नेक्स्ट अगर आ, मैंने आपको ये बता दिया कि फ्लैट खोलने के बाद अगर फ्लैट खोलने के बाद ये लेवल क्रॉस कर नीचे जाता है तो क्या करना है, अगर ये लेवल के ऊपर क्लोजिंग देता है तो क्या करना है आपको बता दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो आप ये, एक डब्लू पैटर्न भी बना रहा है, ओके। उसीलिए मैंने बताया कि अगर ये यहाँ पे क्लोजिंग दिया इसके ऊपर तो ये आप बाई करना है और एग्रेसिवली बाइंग बाइंग नहीं करना है, क्वांटिटी कम रहना है। नेक्स्ट अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है अराउंड इस लेवल के ऊपर 2161.45 के ऊपर एक ग्रीन कलर का कैंडल बनाता है, इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, इमीडिएटली उसके हाई पे आप बाइंग कर सकते हो। टारगेट उसका 2179 रहेगा। बुक कर लेना चाहिए आपने 2179 पे, फर्स्ट टारगेट में ही बुक कर लेना चाहिए। फिर ऊपर का टारगेट रेयर है, आने का चांसेस बहुत कम है, तो सेलर एरिया है, पुश कर रही है, पुश करेगा सेलर्स। सो यहाँ पे आने के बाद प्लीज़ बुक कर लीजिए। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल के एक ऐसा वाला कैंडल बनाता है, जैसे कि ये, ये देखिए ऐसा कैंडल बनाता है और क्लोजिंग इसके नीचे दे देता है, इस लेवल के नीचे 2119.60 के नीचे दे देता है क्लोजिंग, वही रेड कलर का कैंडल नीचे दे देता है। इमीडिएटली उसके लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। स्टॉप लॉस ये रहेगा 2139.85 स्टॉप लॉस रहेगा और इमीडिएट आपका टारगेट बन जाएगा 2100। नेक्स्ट टारगेट रहेगा 2090, नेक्स्ट टारगेट 2070 रहेगा उसका टारगेट। तो अभी अगर बहुत बड़ा ये गैप अप हो गया, नेक्स्ट अगर गैप डाउन खोला, बहुत बड़ा गैप डाउन खोला तो प्लीज़ नेग्लेक्ट कीजिए ट्रेड, अवॉइड कीजिए, ट्रेड करने मत जाइए। मतलब आपको बाद में वो नीचे बहुत बड़ा नीचे जाने के बाद तो उतना पॉइंट्स गया रहेगा तो एक ही जगह पे होवर करते रहेगा वो, सो प्लीज़ अवॉइड कीजिए ट्रेड। नेक्स्ट हमारा स्टॉक है अदानी। अदानी में आप देख सकते हो कि पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर ये लेवल के ऊपर 2106.80 के ऊपर कोई भी एक ग्रीन ग्रीन कलर का कैंडल क्लोजिंग देता है तो इमीडिएट आप उसके हाई पे बाइंग कर सकते हो। क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है। फर्स्ट टारगेट रहेगा 2130, नेक्स्ट टारगेट रहेगा 2159। इमीडिएटली 2159 आने के बाद बुक कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद नीचे आ सकता है और बाद में एक ही जगह पे होवर करते रहेगा, तो बाद में ट्रेड अवॉइड कीजिए। नेक्स्ट अगर फ्लैट खुल के इस लेवल के नीचे फ्लैट खुल के 2065.85 क्रॉस कर देता है, इमीडिएटली आप सेल कर सकते हो। स्टॉप लॉस ये रहेगा इसका, इस कैंडल का है 2084 आपका स्टॉप लॉस रहेगा, तो इमीडिएटली आप सेल कर सकते हो। टारगेट 2060 और 2050 रहेगा intraday के लिए। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो इसमें भी आपने ट्रेड अवॉइड करना है, छोड़ देना है ट्रेड, मत ट्रेड करने मत जाइए। नेक्स्ट अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है अराउंड यहाँ पे और कैंडल ऐसे बनाता है और इस लेवल के आसपास इसके नीचे two thousand one hundred eight point one hundred six point eight zero के आसपास क्लोजिंग देता है, इमीडिएटली उसके लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। पहला टारगेट बनता है 2080, नेक्स्ट टारगेट बनता है 2065, ये intraday के लिए। थोड़ा कॉशियस होकर ट्रेड कीजिए कल, क्योंकि ज़्यादातर बहुत बड़ा मोमेंट होने के बाद मार्केट में नेक्स्ट डे साइडवेज होना पॉसिबल है, तो थोड़ा अवॉइड कीजिए ट्रेड, नहीं तो कम क्वांटिटी में ट्रेड कीजिए। अगर ये ये था अदानी इंट का। नेक्स्ट हम जाते हैं, नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सिप्ला। आज मैंने ये सिप्ला में ट्रेड किया था, मैंने इस लेवल के आसपास इनसाइड कैंडल बार पैटर्न का ट्रेड किया था। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने ट्रेड लिया था और ये यहाँ तक आ गया है इस लेवल के आसपास two nine hundred forty seven point eight five तक आ गया है। मैंने यहीं पे बुक कर लिया। आप वो ट्रेड देख सकते हो, मैंने अपने ग्रुप में भी डाला हुआ है, टेलीग्राम ग्रुप में, BULLISH TRENDSTOCKS में, सो वहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, नहीं तो मेरे चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे भी मैंने डाला हुआ है ट्रेड, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो इनसाइड कैंडल पैटर्न का ट्रेड। सो अभी इस, इस स्टॉक का analysis देखते हैं। अभी देखिए यहाँ पे 956 के अबव क्लोजिंग दे दिया है, लेकिन क्लोजिंग ठीक ठाक नहीं दिया है, डोजी कैंडल बनाया है। अगर कल आ, इस कैंडल के ऊपर, इसका हाई के ऊपर अगर क्रॉस कर देता है, हाई क्रॉस कर देता है, इमीडिएटली आप बाइंग कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा ये 2060, नेक्स्ट टारगेट आपका रहेगा ये Two thousand six nine hundred sixty five. Next आपका टारगेट रहेगा नाइन हंड्रेड सिक्सटी सेवन और टिल 972 तक आप लेके जा सकते हो, लेकिन ट्रेलिंग स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट रहना है और क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है बाइंग में। नेक्स्ट अगर ये लेवल ब्रेक कर देता है, ये लो, ये कैंडल का लो ब्रेक कर देता है, इमीडिएटली आप सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका ये रहेगा nine hundred fifty five, nine hundred fifty three. Next target आपका रहेगा nine hundred forty seven. Next target आपका रहेगा nine hundred forty two point four zero intraday के लिए। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है, अराउंड इस लेवल के आसपास खुलता है और ऐसे कैंडल बनाता है यहाँ पे, इमीडिएटली उसके लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। पहला target 956, next target 947, next target 942.40। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो ट्रेड अवॉइड कीजिए, बस इतना ही ये सिप्ला में है। अगर गैप डाउन खुला तो अवॉइड करना है ट्रेड। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू. वीडियो अच्छा लगा तो please like, share, comment and also subscribe to my channel. Thank you.